नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं bihar daroga mains के लिए cut off क्या रह सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको एग्जाम रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलते रहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। bihar daroga mains cut off, अगर टोटल सीट की बात करें तो टोटल चौबीस सौ छियालीस सीट हैं और total selection for physical, physical के लिए टोटल चौदह हज़ार छः सौ छिहत्तर कैंडिडेट का फिजिकल के लिए सिलेक्शन होना है। वैकेंसी के छः गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए किया जाएगा। तो चौदह हज़ार छः सौ छिहत्तर कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए किया जाएगा। Total appear candidate mains exam, mains exam में टोटल सैंतालीस हज़ार कैंडिडेट अपीयर हुए थे। तो मेंस एग्जाम में इस बार टोटल सैंतालीस हज़ार कैंडिडेट अपीयर हुए थे। अगर कंपटीशन की बात करें तो कंपटीशन तीन का रहने वाला है, क्योंकि सैंतालीस हज़ार कैंडिडेट में चौदह हज़ार छः सौ छिहत्तर कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए किया जाएगा। तो तीन में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए किया जाएगा। एग्जाम लेवल की बात करें तो इस बार मॉडरेट टू हार्ड लेवल के प्रश्न एग्जाम में पूछे गए थे। प्रीवियस वैकेंसी से तुलना कर कर देखते हैं कि cut off क्या रहने वाले हैं। प्रीवियस सीट की बात करें तो टोटल सत्रह सौ सत्रह सीट थे और मेंस एग्जाम में टोटल अट्ठाईस हज़ार एक सौ कैंडिडेट अपीयर हुए थे और फिजिकल के लिए दस हज़ार तीन सौ दो कैंडिडेट का सिलेक्शन किया गया था। प्रीवियस वैकेंसी में भी कंपटीशन लगभग लगभग तीन का ही रहा था। अब बात करते हैं इस बार cut off क्या रहने वाले हैं। अगर जनरल की बात करें तो जनरल मेल के लिए एक सौ चालीस से एक सौ पैंतालीस, फीमेल के लिए एक सौ बाईस से एक सौ सत्ताईस, बीसी के लिए एक सौ बत्तीस से एक सौ सैंतीस मेल, फीमेल एक सौ बारह से एक सौ पंद्रह, ईबीसी के लिए मेल एक सौ तेईस से एक सौ अट्ठाईस, फीमेल के लिए संतानवे से एक सौ दो, एससी के लिए एक सौ सत्रह से एक सौ इक्कीस मेल, फीमेल सतासी से बिरानवे, एसटी के लिए एक सौ बाईस से एक सौ पच्चीस मेल, फीमेल तिरानवे से छियानवे, ईडब्ल्यूएस के लिए मेल एक सौ सत्ताईस से एक सौ तीस, फीमेल एक सौ बारह से एक सौ पंद्रह। तो इस बार bihar daroga mains का cut off यही रहने की संभावना है। तो देखिए cut off कितना जाता है, रिजल्ट आने के बाद सब कुछ पता चल ही जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe कर, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।